Hello everyone, welcome to the seventh video of this series. आज हम देख रहे हैं RISE OF KINGDOM PART-2 को। सिक्स्थ वीडियो में हम लोगों ने देखा था RISE OF KINGDOM PART-1 को, जिसमें हम लोग ने देखा था भारत में, भारत जो है वह सोलह महाजनपदों में डिवाइड हुआ था, जिसमें से सबसे स्ट्रॉन्ग महाजनपद जो था वह था मगध। मगध के राजा bindusar थे। bindusar के समय में जैनिज्म और बुद्धिज्म ये दोनों अपनी चरम पराकाष्ठा पे थे। bindusar के महल में गौतम बुद्ध जी आए थे, उनसे उन्होंने बुद्धिज़्म की दीक्षा ली थी, लेकिन उन्होंने अपने रानी के उपदेशों पे जैनिज़्म को अपना लिया। bindusar के पुत्र होते हैं अजातशत्रु। अजातशत्रु के समय में गौतम बुद्ध महापरिनिर्वाण को प्राप्त होते हैं। वह गौतम बुद्ध के एशेष का, राख का एक अंश लेके आता है और उसे लेकर फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल कराता है सप्तपानी में, जो मगध की राजधानी उस वक्त हुआ करती थी राजगीर में। अजातशत्रु के बाद शिशुनाग वंश चलता है। शिशुनाग उस नागवंश के राजा होते हैं। शिशुनाग एक ही काम करते हैं, वह मगध की राजधानी जो अजातशत्रु के समय में राजगीर थी उसे हटाकर वह वैशाली को कर देते हैं। शिशुनाग का बेटा आता है कालाशोक काकवर्ण। वह दो महत्वपूर्ण काम करता है। पहला काम यह करता है कि वह जो उसके पिताजी के द्वारा वैशाली को राजधानी बनाई हुई थी मगध की, उसमें वह सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल कराता है और सेकंड इम्पोर्टेंट पॉइंट यह करवाता है कि मगध की राजधानी जो वैशाली उसके पिताजी के द्वारा करवाई होती है उसको हटाकर वह पाटलिपुत्र को राजधानी मगध की बना देता है। अब कालाशोक काकवर्ण के बाद शुरू होता है नंदवंश, जो जिसके राजा होते हैं महापद्मनंद। महापद्मनंद के आखिरी वंश जो होते हैं वह होते हैं नंदवंश, जो मगध के ऊपर राजकीय रहते हैं। नंदवंश के समय में अलेक्जेंडर सिंधु नदी तक आता है और सिंधु नदी के तक, सिंधु नदी से फिर वह वापस चले जाता है ग्रीक। नंदवंश में एक इम्पोर्टेंट व्यक्ति आते हैं जिनका नाम है चाणक्य। चाणक्य का अपमान करता है नंद धनानंद। चाणक्य अपने अपमान का बदला लेने के लिए चंद्रगुप्त मौर्य को धनानंद से लड़वाता है। धनानंद हार जाता है और चंद्रगुप्त मौर्य मगध का राजा बन जाता है। चंद्रगुप्त मौर्य अपने मगध देश का साम्राज्य का विस्तार करता है। अंतिम लड़ाई वह सिक्युलस निकेटर के साथ में लड़ता है। सेक्युलस निकेटर अपनी बहन की शादी चंद्रगुप्त मौर्य के साथ करा देता है और दहेज के रूप में अफगानिस्तान के काबुल, कंधार और बलूचिस्तान को दे देता है। चंद्रगुप्त मौर्य का बेटा होता है bindusar और bindusar को आज हम पढ़ते हैं सेवेंथ वीडियो में, जो RISE OF KINGDOM PART-2 है। पीडीएफ लेक्चर अवेलेबल है, पीडीएफ लेक्चर के अवेलेबल हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
Rise of kingdom part two का bindusar. bindusar के दो नाम थे, amitraghat और amitrocates। amitraghat का मतलब होता है जो मित्रों के साथ घात नहीं करता उसे amitraghat कहते हैं। यह second Maurya emperor of India थे। और इनके बारे में इंपॉर्टेंट बातें, वह ASHOK के फादर थे जो थर्ड मौर्य एम्पायर बना, थर्ड मौर्य थर्ड मौर्य एम्पायर था। bindusar की सोलह बीवियाँ थीं और एक सौ एक उनके बेटे थे। उनमें से सबसे बड़ा जो था उसका नाम था शिशुमा सुशीम। बुद्ध bindusar के 101 बेटों में से जो सबसे बड़ा पुत्र पुत्र था उसका नाम था सुशीम और सेकंड पुत्र जो था उसका नाम था ASHOK. पहला पुत्र सुशीम, दूसरा पुत्र ASHOK. सुशीम की माँ का नाम था चारुमित्रा और ASHOK की माँ का नाम था सुभाद्रगी या फिर रानी धर्मा। याद रखिए अशोका की माँ का दो नाम है, एक है सुभाद्रगी या फिर उनको कहा जाता है रानी धर्मा भी। और जो ASHOK का एक सगा भाई भी था जिसका नाम था टिशा या फिर वित्त ASHOK. याद रखिए ये तीन इम्पोर्टेंट है क्योंकि ASHOK ने अपने bindusar के जो 101 बेटे थे उसमें से उसने निन्यानवे भाइयों का कत्ल किया था, एक को छोड़ा था और वो एक था उसका खुद का सगा भाई जिसका नाम था वित्त ASHOK. बाकी वह सुशीमा को मार देता है, बाकी 98 ब्रदर्स बाकी सबको किल कर देता है। चलिए आगे चलते हैं। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, Bindusara did not like Ashoka. Bindusara Ashoka को बिल्कुल पसंद नहीं करता था क्योंकि मैं जब ASHOK पैदा हुआ था तो ASHOK की बॉडी जो थी, बॉडी का जो बनावट था या फिर मैं कैसा कह सकता हूँ कि बॉडी की जो चमड़ियाँ थी वह इतनी ज़्यादा रूखी थी कि उसको टच करने पर ऐसा लगता था कि बहुत ही हार्ड है, बहुत ही रश है। और वह देखकर एकदम खिन्न हो चुका था, सोचता था कि राजा का बेटा भी क्या ऐसा होता है, जिसके कारण वह उसको देखकर बहुत ही ज़्यादा उसकी बीपी हाई हो जाती थी, ऐसा समझ लीजिए, बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाता था। अब चलते हैं आगे की ओर। देखिए bindusar के समय में भी प्रधानमंत्री चाणक्य थे, क्योंकि चंद्रगुप्त मौर्य के समय में भी जो प्रधानमंत्री रहते हैं चंद्रगुप्त मौर्य के, वह चाणक्य होते हैं। bindusar के समय में भी प्रधानमंत्री चाणक्य होते हैं, लेकिन 283 बीसी में वह उनकी मौत हो जाती है, उनकी मृत्यु हो जाती है। उसके बाद जो प्रधानमंत्री बनते हैं bindusar के, उनका नाम होता है राधागुप्त। तो ये याद रखिए एक बात कि bindusar जो थे वह राजा बनाना चाहते थे अपने ज्येष्ठ पुत्र सुशीम को, लेकिन जो उनका प्रधानमंत्री था राधागुप्त, वह राधागुप्त चाहता था कि ASHOK राजा बने। क्यों राजा बने, उसके कारण है। चलिए आगे चलते हैं। ASHOK का शासनकाल है 273 बीसी से लेकर 232 बीसी तक। ASHOK का मतलब क्या होता है? ASHOK का मतलब होता है, ASHOK का अर्थ क्या होता है? ASHOK का अर्थ होता है कि जिसे शोक ना हो उसे कहते हैं ASHOK. इंग्लिश में उसे कहें तो वन विदाउट सरो। ASHOK कहाँ पे पैदा हुआ था? ASHOK पैदा हुआ था पाटलिपुत्र में। और कब पैदा हुआ था? ASHOK कब पैदा हुआ था? पाटलि थ्री जीरो फोर बी सी में पैदा हुआ था। और ASHOK के एक और एक और भी नाम है Devnampriya priyadarshini, या फिर उसे सम्राट ASHOK भी कहते हैं। यह second emperor of Maurya dynasty का बेटा था जिसका नाम था bindusar, और उसकी माँ का नाम था सुभाद्रगी या फिर रानी धर्मा, और यह चंद्रगुप्त मौर्य का पोता था। और यह आगे चलकर फाउंडर ऑफ मौर्य डायनेस्टी बनता है और मौर्य डायनेस्टी का सबसे बड़ा एम्पायर बनता है और अपने एम्पायर को बहुत ही दूर तक फैलाता है। देखिए, ASHOK के बारे में इंपॉर्टेंट बात यह है कि ASHOK जो है, ASHOK की, ASHOK राज्य परिवार का था, जिसके कारण उसकी मिलिट्री ट्रेनिंग रॉयल होती है और साथ ही साथ ये रॉयल फैमिली में पैदा होता है। और इसकी खासियत ये रहती है कि बचपन से ही, चाइल्डहुड से ही युद्ध कौशल में बहुत ही निपुण था और साथ ही साथ यह रॉयल मिलिट्री ट्रेनिंग भी पाया था। इसकी जो शिकार करने की कुशलता थी वो बहुत ही बढ़िया थी। ये इसकी बात का पता इससे ही लगाया जा सकता है कि वह एक लकड़ी के कुंदे से या फिर एक नुकीली लकड़ी से एक शेर को ख़त्म कर दिया था। चलिए आगे चलते हैं। राइज टू पावर, शक्ति का उदय। शक्ति के उदय से पहले मैं आपको बात बता दूं, जैसे जैसे ASHOK और सुसीम बड़े होते गए, सुसीम उससे ईर्ष्या रखने लगा। इसलिए क्योंकि युद्ध कौशल में, शिकार करने में, युद्ध की युद्ध की कुशलता उसकी इतनी अच्छी थी कि बाकी सब भाइयों से ईर्ष्या रखने रखने लगे जो उसके समकालीन थे, मतलब उसके उम्र के हम उम्र थे, क्योंकि राजा बनने के गुण ASHOK में ही दिखते थे। तो सुसीम उससे बचपन से ही जलता था। बाद में क्या हो गया, जैसे जैसे ये लोग बड़े होने लगे तो इनको अलग अलग प्रांत का राज्यपाल बना दिया गया। अलग अलग प्रांत का जब राज्यपाल बना दिया बना दिया जाता है तो ASHOK जो है, ASHOK को बनाया जाता है राज्यपाल उज्जैनी का, और जो सुसीम होता है सुसीम को राज्यपाल बना दिया जाता है तक्षशिला का। तक्षशिला में विद्रोह बढ़ता है राजा के खिलाफ, तो सुसीम उसे दबा नहीं पाता है, प्रेस नहीं कर पाता है। तो राजा bindusar ASHOK को भेजता है। ASHOK के जाते ही उसकी इतनी पर्सनालिटी का दबदबा रहता है कि उसके नाम को सुनकर के ASHOK का रहा है, तक्षशिला के लोग जो विद्रोह करते रहते हैं वो लोग शांत हो जाते हैं, बिना उसके युद्ध किए ही सब शांत हो जाते हैं। इससे उसका नाम और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। सुसीम मनी मन उससे जलने लगता है। बाद में फिर होता है विद्रोह तक्षशिला में, लेकिन इस बार क्या करता है, ASHOK आता है और युद्ध करके लोगों को कुचल देता है, जिसके कारण विद्रोह खत्म हो जाता है। तो इसके कारण उसकी जो पॉपुलैरिटी है लोगों में बढ़ती जा रही थी, बढ़ती जा रही थी, और उसको सब लोग राजा के रूप में स्वीकार भी कर रहे थे, जो सुसीम को बिल्कुल भी स्वीकार नहीं था। सुसीम के मन में ईर्ष्या उसके प्रति बढ़ती जा रही थी। अंत में क्या होता है, उसी ईर्ष्या में आकर वह ASHOK की माँ को मार देता है या फिर मरवा देता है। मरवाने के कारण फिर क्या होता है, ASHOK जो है एकदम क्रोधित हो जाता है। क्रोधित होने के कारण राधागुप्त जो है उनके प्रधानमंत्री bindusar के, वह भी उनका साथ देते हैं। ये दोनों मिलकर क्या करते हैं, ASHOK के जो 99 ब्रदर्स हैं, सिर्फ एक एक भाई को छोड़कर, जो ASHOK का सगा भाई है वित्त ASHOK या फिर टिस्सा, उसको छोड़कर बाकी सबका वध कर दिया जाता है, बाकी सबको मार दिया जाता है। और आगे चलते हैं, इन सब के होने के बाद दो सौ उनहत्तर बी सी ई के चार साल बाद जो ASHOK हैं, ASHOK राजगद्दी पर बैठते हैं, राजा बनते हैं। और यहाँ पे क्या लिखा है आगे, Buddhist legend state that Ashoka was bad tempered. यहाँ पे लिखा है ASHOK जो थे, ASHOK ही बहुत ज़्यादा गुस्सैल थे, बहुत ही बहुत ही गुस्सैल गुस्सैल स्वभाव के थे और साथ ही साथ सनकी थे, मतलब उनको बातें अगर पसंद नहीं आई तो उसे मार देते थे। और साथ ही साथ ASHOK ने एक हेल नरक बनाया था जो टॉर्चर चैम्बर कहा जाता था। उसमें जो उनकी बातों को नहीं सुनता या फिर उनके विरुद्ध जाता था तो उसको साथ उसके साथ में बहुत ही पीड़ादायक यातनाएं उसके दी जाती थी। देखिए आगे क्या लिखा है, Ascending the throne ASHOK expanded the his empire over the next eight years. राजगद्दी पर बैठते ही ASHOK अपने साम्राज्य को अगले आठ सालों में धीरे धीरे बढ़ाना शुरू करता है और बहुत दूर तक बढ़ा देता है। कहाँ तक बढ़ा देता है? आज के समय में जो असम है पूर्व की ओर, वहाँ तक, वहाँ से लेकर बलूचिस्तान जो इस वेस्ट में है, पामीर कोट जो नॉर्थ में है अफगानिस्तान का, और साथ ही साथ साउथ में वह TAMILNADU केरला तक बढ़ा देता है, जहाँ पर चेरा चोला पांड्या का रास्ता वहाँ तक। अब चलते हैं आगे, cause of Kalinga war. Kalinga war के कारण क्या थे, कलिंग calinga war के युद्ध होने के कारण क्या थे? देखिए पहला कारण तो ये था कि ASHOK जो है वह बहुत ही बड़े साम्राज्य पर राज कर रहा था, लेकिन जो उसके पूर्वज थे, जो उसके पूर्वज थे वो कलिंग पे जीत नहीं पाए थे। जो आज के समय कलिंग जो है वो नॉर्थ ईस्ट इंडिया में आता है। आज के प्रेजेंट समय में वह उड़ीसा, पूरे उड़ीसा को ले लीजिए, आधा आंध्र प्रदेश, आधा तेलंगाना और आधा मध्य प्रदेश, इतना बड़ा कलिंग था। इस कलिंग को जो ASHOK के पूर्वज थे उसको जीत नहीं पाए थे, अपने अंडर, अपने कंट्रोल में नहीं कर पाए थे। इसीलिए ASHOK इस चीज़ को चेंज करना चाहता था कि अभी तक कोई मौर्य एम्पायर इसे जीत नहीं पाया है, इस बात को वो चेंज करना चाहता था। और दूसरी बात कि कलिंग जो है वह राजनीतिक और राजनयिक दृष्टि से भी बहुत ही इम्पोर्टेंट था, इसलिए और कलिंग जो है बहुत ही बहुत ही समृद्ध देश था और वहाँ पर बहुत ही कुशल और बहुत ही कारीगर वहाँ पे लोग थे। और ऐसा भी कहा जाता है कि वहाँ की जो नेवी थी वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल थी। पावरफुल होने के नाते और राज्य शासन व्यवस्था मजबूत होने के नाते वहाँ पे जो मौर्य डायनेस्टी है अपना राज्य या आधिपत्य नहीं जमा पाया था। कलिंग जो है, कलिंग नंद एम्पायर के अंडर में आता था। वही नंद एम्पायर जो ASHOK के दादाजी जो थे चंद्रगुप्त मौर्य, उन्होंने जिससे युद्ध लड़ा था, वो युद्ध लड़ा के उन्होंने मगध को तो हरा दिया, लेकिन वह कलिंग से उसे नहीं हरा पा रहे थे। कलिंग से ना हरा पाने के, कलिंग से ना हरा पाने के कारण जो ASHOK है वह तैयारी कर लेता है कि मैं इस टास्क को ख़त्म करके रहूँगा, मैं कलिंग को जीत के रहूँगा। तो कलिंग का युद्ध होता है 261 बीसी में, और अपने साम्राज्य के, साम्राज्य को बढ़ाने के चाह में वह लड़ाई या युद्ध कर देता है। लेकिन युद्ध होने के बाद और युद्ध के बीच में वह जितने लोग की जाने जाती हैं और जितनी जान माल का नुकसान होता है उसे देखकर ASHOK एकदम शॉक हो जाता है, क्योंकि इस खूनी युद्ध में करीब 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 एक लाख से अधिक सैनिक लोग मारे जाते हैं और एक लाख से अधिक वहाँ के लोग भी मारे जाते हैं और डेढ़ लाख से अधिक लोग जो वहाँ के पीपल होते हैं वह इस कलिंग को छोड़कर भाग जाते हैं। इतने बड़े पैमाने पर लोगों की मृत्यु को देखकर ASHOK जो है बहुत ही पश्चाताप करने लगता है और वह यह वादा करता है कि आज के बाद वह कभी युद्ध नहीं करेगा और हमेशा अहिंसा के मार्ग पे चलेगा। While the early part of Ashoka reign was apparently quite bloodthirsty, हालांकि जो ASHOK का शासन था वह बहुत ही ज़्यादा खून का प्यासा था, लेकिन वह धीरे धीरे ये सब बातों को छोड़ देता है और अहिंसा के मार्ग पर चलना चलता चलना शुरू कर देता है। कलिंगा को जीतने के बाद वह बुद्ध को अपना लेता है और वहाँ से शुरू होती है ASHOK के धर्म विजय की शुरुआत। ASHOK जो है लड़ाई जब करता था या फिर कलिंग के जीतने से पहले वह एक बात पे जोर देता था, वह बात था दिग्विजय, कॉन्क्वेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, मतलब उसे अपने साम्राज्य को बहुत दूर तक बढ़ाना है। लेकिन जब वह कलिंग से युद्ध करता है, कलिंग के युद्ध करने के बाद वह बहुत ही पश्चाताप करता है और वादा करता है कि आज के बाद कभी युद्ध नहीं करेगा, अहिंसा के मार्ग पर चलेगा और वहीं से ही ASHOK के धर्म विजय की मार्ग की शुरुआत होती है। ASHOK यह घोषणा घोषणा करता है कि अब आज से वह बुद्धिस्ट, जब वह धर्म अपना लेता है, ASHOK बुद्धिस्ट धर्म अपनाने के बाद वह ये घोषणा करता है कि आज के बाद वह हमेशा लोगों की मदद करेगा और हमेशा उचित मार्ग पे चलेगा, यही राजा का आज से कर्तव्य है। वह अपने पूरी लाइफ को, जो बची कुची उसकी लाइफ होती है, वह पूरी लाइफ को वह लोगों के मिलने और लोगों की मदद करने में बिता देता है। वह दिग्विजय नाम के दिग्विजय नाम के शब्द से वह नफरत करने लगता है और जो उसके बाद वह जर्नी या फिर यात्रा करता है, उस यात्रा को धर्म विजय कहा जाता है। उसने जगह जगह पर छोटे छोटे सराय और हॉस्पिटल बनाए और बिना किसी धर्म धर्म के विचार सोचते हुए, बिना किसी चीज़, बिना किसी कास्ट या क्रीड को सोचते हुए, और मेडिकल असिस्टेंस दिए गए और पशुओं की बलि को निषेध कर दिया गया, पशु की बलि नहीं दी जाएगी यह बोला गया। और साथ ही साथ उसने लो सभी मानव के प्रति दयालुता की भावना को पैदा करना शुरू कर दिया और यह बोला गया कि मृत्युदंड आज के बाद बंद हो जाएगा। और यह जो धर्म विजय उसने शुरुआत की थी, धर्म विजय की यात्रा, इसके सबूत जो हैं आज के समय पे भी शिलालेख या फिर स्तंभ लेख या फिर गुहा लेख पे दिखाई देते हैं, जो Prakrit language, Brahmi language, Kharosthi language या फिर अरमाइक या ग्रीक लिपि में देखने मिलते हैं। और साथ ही साथ वह अपने प्रांतों में धर्म महामंत्रास लोग को बुलाता था और उससे धर्म का प्रचार करवाता था। अब चलते हैं आगे। ASHOK ऐसा पहला सम्राट है जिसने लोगों के कल्याण भावना के हित में काम किया। ASHOK ने बुद्धिज़्म को India, Sri Lanka, Afghanistan, West Asia, Egypt और ग्रीस में हर जगहों पर फैलाया। उसने बहुत सारे मरम्मत, बहुत सारे स्मारकों की मरम्मत करवाई और उसमें सुधार किया। एग्जाम्पल के तौर पे कपिल वस्तु, सारनाथ और बोधगया में जो इमारतें हैं या फिर स्तूप हैं, उन सबको बनवाया उसने। सांची का स्तूप जो है वह ASHOK के द्वारा ही बनवाया गया है। पूरे देश में उसने चौरासी हज़ार से ज़्यादा स्तूप्स बनाए और बहुत सारे पिलर्स भी बनाए। उसको हम चलिए आगे देखेंगे। और साथ ही साथ उसने पाटलिपुत्र में थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल कराया। आपको मैंने अभी भी बताया फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल कराने वाले जो राजा थे उनका नाम था अजातशत्रु, सप्तपानी के में उन्होंने कराया। सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल कराया था कालाशोक ने और उन्होंने कराया था वैशाली में। और उसके बाद थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल करवाया ASHOK ने और वह करवाया उन्होंने पाटलिपुत्र में। उन्होंने बौद्धिस्ट भिक्षुओं को अलग-अलग दे-, देशों या विदेशों में भेजा बुद्ध का धर्म का प्रचार करने के लिए। और उन्होंने अपने एक बेटे जिसका नाम है महेंद्र, यह है ASHOK की पांच बीवियों में से एक बीवी का बेटा था, जो नाम महेंद्र की माँ का नाम था देवी। तो ASHOK का बेटा जो महेंद्र था उसको उन्होंने सैली, सेलॉन भेजा, जो आज के नाम पे, आज श्रीलंका के नाम से जाना जाता है। वहाँ पे उनके बेटे ने बुद्ध, बुद्ध धर्म का प्रचार किया और इस तरह ASHOK के प्रयास से बुद्धिज़्म जो है वह वर्ल्ड रिलीजन बन गया। ASHOK का कंट्रीब्यूशन क्या है आर्ट और architecture में? ASHOK ने स्तूप और पिलर बनाए जो इंडस वैली सिविलाइजेशन के बाद सबसे पुरानी वास्तुकला है। Buddhist stupas at Sarnath at Lumbini are marvellous. जो बुद्धिस्ट के स्तूप सारनाथ और लुम्बिनी में है वह बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही मार्वलस हैं। सारनाथ के बारे में जानते हैं। सारनाथ जो ऐसी जगह है जो वाराणसी के उत्तर पूर्व में आता है और यह वाराणसी से 10 किलोमीटर उत्तर पूर्व में है। यह सारनाथ जो है गंगा और वरुणा का जहाँ पे मिलन होता है वहाँ पे यह सारनाथ नाम की जगह है। और यह इस जगह से इस, इस हिसाब से भी इम्पोर्टेंट हो जाता है कि यहाँ पे धर्मचक्र परिवर्तन हुआ था। धर्मचक्र परिवर्तन क्या होता है? जब बुद्ध, बुद्ध जी को ज्ञान होता है, बुद्ध को ज्ञान होने के बाद जो अपना वो पहला उपदेश जहाँ पे देते हैं, उस उपदेश देने वाले समय को ही तब से उस समय को धर्मचक्र परिवर्तन कहा गया है। याद रखिएगा, जब बुद्ध जी को ज्ञान होता है, ज्ञान होने के बाद जब वो उपदेश देते हैं पांच भिक्षुओं को, तो उस समय से धर्मचक्र परिवर्तन की शुरुआत हो गई थी। बुद्ध जी के साथ में यह बोला गया है कि बुद्ध के जो भिक्षु हैं उनके लिए चार जगहों को तीर्थ बताया गया है। बुद्ध के जो भिक्षु होते हैं, बुद्ध के भिक्षुओं को बुद्ध के चार जगहों के लिए चार जगहों को तीर्थ बताया गया है। बुद्ध के चार जगह वो कौन-कौन से हैं? वह जहाँ पर पहली बात लुम्बिनी, जहाँ पे बुद्ध का जन्म होता है उसे कहते हैं पहला तीर्थ और इसका दूसरा तीर्थ जो है जहाँ पे बुद्ध बुद्ध ने ज्ञान प्राप्त किया जो है बोध गया। तीसरा तीर्थ जहाँ पे उन्होंने पहला अपना उपदेश दिया सारनाथ, ये तीसरा तीर्थ। और चौथा जो तीर्थ है, चौथा जो तीर्थ स्थल है वह है कुशीनगर, जहाँ पर उन्होंने अपने प्राण को त्याग दिया, जहाँ पे वो महापरिनिर्वाण को प्राप्त हुआ। तो बौद्ध भिक्षुओं के लिए ये चार तीर्थ स्थल हैं जहाँ पे बौद्ध भिक्षुओं को ले जाना जरूरी होता है। आगे चलते हैं, देखिए ये धमेक स्तूप, धर्मचक्र स्तूप, ये सारनाथ में है और चौखंडी स्तूप ये भी सारनाथ में है। चौखंडी स्तूप उस जगह पे बनाया है जहाँ पे गौतम बुद्ध ने, जहाँ पे गौतम बुद्ध ने पहली बार अपना उपदेश दिया था पांच भिक्षुओं को रखकर, वहीं पर ही चौखंडी स्तूप बना है सारनाथ में। और यह जो धमेक धमेक स्तूप, धर्मचक्र स्तूप, यह इस बात पे बना है कि जब गौतम बुद्ध पांच भिक्षुओं को उपदेश दे रहे थे तो उस समय को धर्मचक्र परिवर्तन कहा जाता है। उस समय से धर्मचक्र परिवर्तन की शुरुआत हुई थी, तो इस नाम पे ये धर्म धर्मचक्र स्तूप या धमेक स्तूप बनाया गया है। आगे चलते हैं, देखिए सारनाथ में एक स्तंभ है, उस स्तंभ के ऊपर देखिए ये चौमुख सिंह स्तंभ की आकृति है जिसके नीचे Ashok चक्र है। ये Ashok चक्र हमारे राष्ट्रीय झंडे में लगता है, ब्लू नेवी कलर का है जो वाइट बैकग्राउंड के ऊपर लगता है। और ये चौमुख सिंह स्तंभ है, ये हमारा राष्ट्रीय प्रतीक है भारत का। सारनाथ पिलर इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और Ashok का ये जो पिलर है, ये स्तंभ है, ये किसी से भी इसकी तुलना नहीं की जाती है आर्ट के मामले में। और इस Ashok स्तंभ के, इस चौमुख सिंह स्तंभ के नीचे जो Ashok चक्र है, इस Ashok चक्र के नीचे यह जो आपको लोटस शेप्ड में देखिए, ये इन्वर्टेड लोटस शेप जो है आपके सामने दिखाई दे रहा है, ये वाला, यह जो इन्वर्टेड लोटस शेप है, यह जो है ये कहते हैं कि पार्शियन वास्तुकला से लिया गया है। तो इससे मालूम पड़ता है कि Ashok के समय में जो वास्तुकला थी वह पार्शियन वास्तुकला के साथ में मिक्स थी। आगे चलते हैं, Ashok के अभिलेख के बारे में जानते हैं। Ashok के अभिलेख जो हैं वह तीन प्रकार के हैं। यह बुद्ध धर्म के प्रचार के लिए यह अभिलेख लिखे गए हैं या लेख लिखे गए हैं। Ashok के अभिलेख तीन प्रकार के होते हैं, शिलालेख, स्तंभलेख और गुहालेख। शिलालेख मतलब पत्थर पे जो लिखे हुए रहते हैं या फिर पत्थर पे उत्कीर्ण किए हुए। उत्कीर्ण का मतलब क्या होता है, समझ लीजिए स्टोन है, अब स्टोन के ऊपर पेन से आप लिख नहीं सकते, तो उसके ऊपर जो शब्द आपको लिखना है तो क्या करेंगे, छीनी हथौड़ी से या फिर किसी भी चीज़ से उस पर उस शब्द को बनाने के लिए जिन चीज़ों का प्रयास करेंगे या फिर उन पत्थरों के ऊपर जो शब्द आप करेंगे तो उसको कहते हैं उत्कीर्ण करना। तो शिलालेख जो है पत्थर के ऊपर जो लेख बने हैं उसे कहते हैं शिलालेख या rock edicts. और जो खंभे बनाकर उसके ऊपर जो लेख बनाए गए उसे कहते हैं स्तंभ लेख। और तीसरे जो गुफाओं में लिखे गए हैं, उत्कीर्ण किए गए हैं, उन्हें कहते हैं गुहा लेख। तो चलिए पहले शिलालेख के बारे में जानते हैं। शिलालेख में जाने से पहले मैं आपको बता दूं, देखिए Ashok ने बौद्ध धर्म का प्रचार कहाँ कहाँ तक किया था उसका देखिए यहाँ पे आपको ऑरेंज रंग में, ऑरेंज कलर में यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। ठीक है, आगे चलते हैं। यहाँ पे देखिए शिलालेख जो है वह टू टाइप के होते हैं। एक होता है दीर्घ शिलालेख जिसे कहते हैं चतुर्दश शिलालेख भी कहते हैं, और दूसरा होता है लघु शिलालेख। दीर्घ शिलालेख और लघु शिलालेख में फ़र्क क्या है? देखिए जो ASHOK हैं, सम्राट ASHOK, सम्राट ASHOK बुद्धिज़्म के चौदह उपदेश बनाते हैं और उन चौदह उपदेशों में अगर चौदह के आधे से ज़्यादा उपदेश किसी पत्थर पे लिखे हुए हैं तो वह कहलाएगा दीर्घ शिलालेख। और उन चौदह उपदेशों में से अगर एक उपदेश या दो उपदेश किसी पत्थर पे लिखे हैं तो उसे कहेंगे लघु शिलालेख। तो याद रखिए शिलालेख दो टाइप के हैं, दीर्घ शिलालेख और लघु शिलालेख। दीर्घ शिलालेख उसे कहेंगे जो चौदह उपदेशों में से सात उपदेश से ज़्यादा जिस शिला पे या फिर पत्थर पे लिखे हैं उसे कहेंगे दीर्घ शिलालेख। और जो एक या दो लेख लिखे हैं या फिर एक या दो उपदेश लिखे हैं उसे कहेंगे दीर्घ शिलालेख। तो चलिए हम लोग देखते हैं किसमें सात से ज़्यादा उपदेश लिखे हुए हैं, वह शिलालेख कितने हैं। वह शिलालेख आठ स्थानों पे हमें मिलते हैं और लघु शिलालेख हमें चौदह से पंद्रह जगहों पर मिलते हैं। देखिए यह डायग्राम है, इस डायग्राम में आपको पूरी तरह से आपको major rock edicts जिसे कहते हैं दीर्घ शिलालेख और minor rock edicts लघु दीर्घ लघु शिलालेख आपको दिखाई देगा। दीर्घ शिलालेख जो है वह काले रंग में है, आयता काले रंग के वर्ग में है या फिर ब्लैक स्क्वायर में है, वो दीर्घ शिलालेख को बतलाते हैं और व्हाइट स्क्वायर में जो है वह लघु शिलालेख को बतलाते हैं। चलिए आगे देखते हैं। देखिए यह जो दीर्घ शिलालेख है, यह दीर्घ शिलालेख आठ स्थानों पर पाए जाते हैं और इसके लिए आपको रिमेंबर रखने के लिए एक ट्रिक दिया गया है, याद रखिए डायरेक्ट एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। देखिए शाम को एक जोगी का शोध, इसमें जो क अक्षर है ये साइलेंट है, क अक्षर का मतलब कुछ नहीं है, लेकिन जो लाल अक्षर में दिख रहे हैं हर एक का एक मतलब है और यह हर एक लेटर हर एक जगह को दर्शाता है। देखिए ये लाइन से यहाँ पे हायर, यहाँ पे वर्टिकल ऑर्डर में लिख दिया गया है रेड में। और देखिए शाह का मतलब क्या होता है, शहबाजगढ़ी जो पाकिस्तान पेशावर में है, यहाँ पर दीर्घ शिलालेख है जो अठारह सौ छत्तीस में मिला। और म मतलब मानसेहरा जो पाकिस्तान हजारा जिला में अठारह सौ नवासी में मिला। यह दोनों पाकिस्तान में है और ये दोनों खरोष्ठी लिपि में लिखे गए हैं। खरोष्ठी लिपि याद रखिएगा, यह दाएं से बाएं की ओर लिखे जाते हैं। अब चलते हैं नीचे बाकी छः जगह। ए का मतलब एरगुड्डी जो कर्नूल, कर्नूल आंध्र प्रदेश भारत में है, जिसको उन्नीस सौ सोलह में अनुघोष ने खोजा। कल क से कलसी जो देहरादून उत्तराखंड में है, जो अठारह सौ सैंतीस में फॉरेस्ट ने उसे खोजा था। जो का मतलब जौनगढ़, जौगढ़ जो, जो उड़ीसा में है, जिसे अठारह सौ पचास में वाटर इलियट ने खोजा था। घी का मतलब गिरनार कठियावाड़ गुजरात, जो अठारह सौ बाईस में टाड़ ने उसे खोजा। सो का मतलब सुपारा, हालांकि इसका पूरा नाम है नाला सुपारा। नाला सुपारा एक ही स्टेशन का नाम है, नाला पूर्व में है और सुपारा वेस्ट में है, पश्चिम में है, सुपारा वेस्ट या पश्चिम में है। तो सुपारा जो पश्चिम में है उसी जगह पर हमें यह दीर्घ शिलालेख देखने मिलता है जो महाराष्ट्र में है, अठारह सौ बयासी में लाल इंडा जी ने खोजा था। और ध का मतलब धौली जो पूरी उड़ीसा में है, अठारह सौ सत्ताईस में कित्तों ने खोजा था। ये छह जो भारत में है इसे ब्राह्मी लिपि में लिखा गया और भाषा प्राकृत है, याद रखिएगा। ब्राह्मी लिपि को पहली बार जिसने ढूंढा था और हमें उनके ढूंढने के कारण ही ये पता चला कि इस पत्थरों पर क्या लिखा है। तो इस ब्राह्मी लिपि को खोजने वाले फिर ब्राह्मी लिपि को बताने वाले जो पहले साइंट पहले जो आर्कियोलॉजिस्ट थे उनका नाम था जेम्स प्रिंसेप, याद रखिएगा। ये एग्जाम में डायरेक्टली पूछ लिया जाता है, तो याद रखिए जो दीर्घ शिलालेख है, दीर्घ शिलालेख अगर पाकिस्तान में है तो वो खरोष्ठी लिपि में लिखा हुआ मिलेगा और भारत में है तो वह ब्राह्मी लिपि में लिखा मिलेगा। और याद रखिएगा कुछ दीर्घ शिलालेख अभी भी मिल रहे हैं जो तक्षशिला में मिले रहेंगे। उन तक्षशिला में मिलने वाले जो शिलालेख होंगे वह जो है वह अरमाइक लिपि में लिखे रहेंगे और जो अफगानिस्तान में दीर्घ शिलालेख मिलते हैं वो यूनानी लिपि में लिखे रहते हैं। याद रखिएगा, मैं फिर से बता दे रहा हूँ, पाकिस्तान में मिलने वाले खरोष्ठी लिपि, भारत में मिलने वाले ब्राह्मी लिपि और तक्षशिला में मिलने वाले अरमाइक लिपि और अफगानिस्तान में मिलने वाले यूनानी लिपि। चलिए चौदह दीर्घ शिलालेखों में जो उपदेश लिखे हुए कौन कौन से हैं, देखिए वो चौदह के चौदह शिलालेख में से मैंने जो आपको बोला था सात से ज़्यादा अगर शिलालेख हैं, सात से ज़्यादा अगर उपदेश लिखे हैं शिला पे या फिर पत्थर पे तो वह दीर्घ शिलालेख कहलाएंगे, और अगर एक या दो उपदेश लिखे रहेंगे तो वह है शिला जो है वह लघु शिलालेख कहलाएगा। तो देखिए प्रथम शिलालेख या फिर प्रथम उपदेश, किसी भी पशु का वध न किया जाए और मनोरंजन या उत्सव के लिए अधिक खर्च ना किया जाए, ये इसका मतलब है। द्वितीय शिलालेख मतलब द्वितीय उपदेश जो है वह क्या है, मनुष्य और पशुओं के लिए चिकित्सालय मेडिकल खुलवाना और साथ ही साथ उनके लिए औषधि उपलब्ध कराना और मसु मनु मनुष्य और पशुओं के लिए मार्गों पर छायादार वृक्ष लगवाना और पानी की व्यवस्था के लिए कुएं खुदवाना, यह है। और तृतीय उपदेश क्या है, राजकीय पदाधिकारियों को आदेश दिए गए हैं कि हर पाँच वर्ष में वह धर्म के प्रचार के लिए दौरे पर जाएं। देखिए धर्म के प्रचार के लिए दौरे पर जाएं, जो धर्म का शब्द आता है या धर्म का मतलब क्या है, आइए चलिए इसको जानने की कोशिश करते हैं। जो धर्म है, धर्म का अर्थ होता है सन्यासी, जो सुख दुख में एक सा हो, बातों में मधुरता हो और दूसरे के प्रति व्यवहार में मधुरता लाए, दानशील हो, हिंसा न करे और सहिष्णुता से रहे। सहिष्णुता का अर्थ है कि सभी मानव मानव जो किसी भी कास्ट या क्रीड के हों उनके साथ में भाईचारे के साथ में पेश आए, यह सहिष्णुता का मतलब होता है। और धम्म का मतलब यही होता है। देखिए धम्म एक प्राकृत भाषा है जो हिंदी में अगर उसको अनुवाद किया जाए तो उसका मतलब होता है धर्म। तो याद रखिए धम्म में आप कंफ्यूज ना होइएगा, धम्म हिंदी में उसको धर्म कहा जाता है, धम्म जो है वह प्राकृत भाषा है। देखिए चतुर्थ शिलालेख, चौथा चौथा उपदेश जो दिया गया है उसका मतलब होता है धर्म का उल्लेख करना या धर्म का उल्लेख करना और समाज पर धर्म का क्या प्रभाव पड़ रहा है उसको देखना। पंचम उपदेश जो है वह लिखा है सभी मनुष्य मेरी संतान है और इस आदेश में धम्म महामंत्रियों की नियुक्ति का उल्लेख किया गया है। जो महामंत्र जो ऐसे महामंत्री जो धर्म का प्रचार करे उसे धम्म महामंत्र कहा जाता है। षष्ठ शिलालेख, जो छठा उपदेश है वह है आम जनता किसी भी वक्त राजा से मिल सकती है तथा कल्याण उपाय के बारे में बात कर सकती है। सप्तम उपदेश जो है वह लिखा है किसी भी जाति या संप्रदाय के व्यक्ति सब स्थानों पर रह सकते हैं और वह आत्मसमय या हृदय की पवित्रता चाहते हैं, मतलब वह सहिष्णुता से रहे, भाई के भाईचारा या प्रेमता से रहें, ठीक है। यहाँ पे देखिए अष्टम उपदेश जो है इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि राजाभिषेक के दसवें वर्ष में ASHOK ने बोध गया और बोधि पेड़ की यात्रा की और उन्हें देखा और वहाँ पर जाकर जो बोध गया में है वहाँ के ब्राह्मणों और बुद्ध भिक्षु बुद्ध भिक्षुओं के साथ में उचित बर्ताव करने का सबको उपदेश दिया। और नौवां जो उनका उपदेश है वह है दास तथा सेवकों के प्रति, दास तथा सेवकों के प्रति शिष्टाचार का पालन करें और जानवरों के प्रति उदारता और ब्राह्मण और ब्रह्म बुद्ध भिक्षुओं के साथ में उचित बर्ताव करें। देखिए आप देखेंगे कि बहुत सारे वर्ड मिक्स आपको मिलेंगे। हाँ, मिक्स मिलते हैं क्योंकि ये जो उपदेश हैं एक दूसरे से मिले जुले पूरे हैं। देखिए जो दसवां उपदेश है ये है कि प्रसिद्ध और महिमा के लिए इच्छा की निंदा करता है। इसका मतलब है कि कोई व्यक्ति देखिए अपनी महानता के लिए सोना लुटाता है, चांदी लुटाता है ताकि इसका नाम बढ़े और उसकी इच्छा ये रहती है, तो उसके प्रति उन्होंने निंदा की है, बताया है कि ये काम नहीं करना चाहिए और धर्म की लोकप्रियता पर बल देने को कहा है। धर्म नीति ही सर्वश्रेष्ठ है और राजा व उच्च उच्च अधिकारी को हमेशा अपने प्रजा के हित में सोचना चाहिए। ग्यारहवां उपदेश जो है वह धर्म के वरदान को सर्वोत्तम बताया। बारहवां जो है उपदेश वह है भिन्न धार्मिक संप्रदाय के बीच भाईचारे की भावना और उनसे अनुरोध करने को ये कहा है। स्त्री महामंत्रियों की नियुक्ति और सभी पर सभी के विचारों को सम्मान देने की बात कही। तेरहवां उपदेश जो है वह कलिंग युद्ध में ASHOK का हृदय परिवर्तन हुआ और पड़ोसी राजाओं का वर्णन उन्होंने किया है। और आठवीं आठवीं जातियों को चेतावनी दी है कि वह किसी के साथ में हिंसा ना करें। और चतुर् चतुर्दश जो चौदह उपदेश चौदहवां उपदेश है वही है कि धर्म प्रचारणार्थ ASHOK अपने विशाल साम्राज्य के विभिन्न स्थानों पर शिलाओं के ऊपर धर्म लिपिबद्ध करवाया, जिसमें धर्म प्रशासन संबंधी महत्वपूर्ण सूचनाओं का विवरण है। मतलब जो धर्म है, धर्म के उपदेशों को उन्होंने क्या किया, उन्होंने पत्थरों पर उत्कीर्ण करवाया, जिसका उल्लेख इसमें दिया हुआ है। याद रखिएगा जितने भी पत्थर मिले हैं जो ब्राह्मी लिपि में लिखे हुए हैं, ब्राह्मी लिपि का खोज जो है जेम्स प्रिंसेप ने किया था और ये बतलाया है कि ये हिंदी में इसका मतलब क्या होता है, इंग्लिश में क्या मतलब होता है। चलिए आगे चलते हैं। लघु शिलालेख कहाँ कहाँ पर मिलते हैं। लघु शिलालेख जहाँ जहाँ पर मिलते हैं वहाँ का नाम इसमें लिख दिया गया है, ठीक है। आप इसके साथ में गो थ्रू होइएगा। इस पीडीएफ लेक्चर आपको अवेलेबल है। देखिए इसमें क्या लिखा है कि जो ये आपको पूरे चौदह से पंद्रह स्थान दिखाई दे रहे हैं जहाँ पे लघु शिलालेख मिलते हैं, इसमें दो दो जो लघु शिलालेख हैं, दो शिलालेख जो हैं वह कौन कौन से, मस्की और गुर्जरा। याद रखिएगा लघु शिलालेख में दो शिलालेख जो मस्की और गुर्जरा हैं, इसमें ASHOK का नाम दिया है Devnampriya.
क्या नाम दिया गया है? Devnampriya या राजा priyadarshi. मस्की और गुर्जरा जो लघु शिलालेख है, इस शिलालेख की शुरुआत होती है Devnampriya priyadarshi से। बाकी जितने भी लघु शिलालेख है उसमें ASHOK लिखा गया है। Devnampriya और priyadarshi ASHOK का ही नाम है, याद रखिएगा, ठीक है। तो मस्की गुर्जरा में ही Devanam और priyadarshi लिखा है, बाकी सब में सीधा ASHOK लिख के दिया है। तो कभी भी कंफ्यूज मत होइएगा कि Devnam priyadarshi किसी दूसरे का नाम है, वह ASHOK का ही नाम है। चलिए अब चलते हैं स्तंभ लेख की ओर। स्तंभ लेख भी देखिए दो टाइप के हैं, एक है दीर्घ स्तंभ लेख और एक है लघु स्तंभ लेख। इसमें भी वही इंपॉर्टेंट बात है। देखिए जो राज दीर्घ स्तंभ लेख और लघु स्तंभ लेख में जो स्तंभ पे लेख लिखे हुए हैं, जो खंभे हैं, स्तंभ है, उन पे जो लिखे गए हैं वह राजा की आज्ञाओं को लिखा गया है। राजा की आज्ञा टोटल सात है। अगर टोटल सातों सातों के साथ या फिर छः या पाँच लिखे गए हैं तो उसको कहते थे दीर्घ स्तंभ लेख। मतलब उस स्तंभ पे जो लेख लिखा गया है वह दीर्घ है, बड़ा है, तो वह दीर्घ स्तंभ लेख। और जिसमें सिर्फ राजाज्ञा एक या फिर एक भी नहीं है तो उसे कहते थे लघु स्तंभ लेख। मतलब एक ही राजाज्ञा है जिसके कारण वह लघु लघु लेख है तो उसको लघु स्तंभ लेख कहा गया। इन सभी पे जो लेख लिखे गए हैं उन सभी की भाषा प्राकृत और लिपि ब्राह्मी है। भाषा प्राकृत और लिपि ब्राह्मी का मतलब क्या होता है? देखिए लिपि का मतलब क्या होता है? लिपि का मतलब होता है लिखे उन प्रणाली या फिर लिखने का ढंग कैसा है। तो लिखने का ढंग उनका ब्राह्मी था, लेकिन भाषा जो लिखी गई थी वह प्राकृत थी। ये कैसे? देखिए आज के समय पे हमने भारत में जो इंडियन पॉलिटी, जो भारतीय राज्य व्यवस्था की किताब है, उसका आप देखेंगे तो वह लिपि जो उसकी लिखी गई है वह देवनागरी है, लेकिन उसकी भाषा हिंदी है। हमारी जो राष्ट्रीय भाषा हिंदी है और जो हम लोग लिखते हैं वह देवनागरी लिपि है। तो देखिए इसमें लिपि अलग है और भाषा अलग है, तो ऐसे इसमें भी भाषा अलग है और लिपि अलग है। देखिए यह स्तंभ लेख आपको जो लग, दीर्घ स्तंभ लेख दिखाई देंगे वह दिल्ली में दिखाई देंगे, प्रयागराज में दिखाई देंगे, लौरिया अरेराज और लौरिया नंदनगढ़ और रामपुरवा में दीर्घ स्तंभ लेख मिलेंगे। दीर्घ स्तंभ लेख कहाँ लिखे मिलेंगे? तो यहाँ पे नाम उनका लिखा हुआ है। और लघु स्तंभ लेख कहाँ कहाँ पर मिलते हैं? वह सारनाथ, सांची, रुमिनदे और निगलू में मिलते हैं। चलिए एक एक करके सभी स्तंभ लेख को हम लोग देखते हैं, लेकिन उनको देखने से पहले जो सात राजाज्ञाएं लिखी हैं जिसके कारण लघु और दीर्घ स्तंभ लेख बने हैं उनको पहले देख लेते हैं। देखिए राजा की आज्ञा पहली है, धर्म का संरक्षण, धर्म का संरक्षण करें और धर्म के जरिए जनता को प्रसन्नता का संदेश दें। राजाज्ञा दूसरी कौन सी है? धर्म क्या है इसके बारे में बतलाएं। राजाज्ञा तीसरी क्या है? ASHOK लोगों को खुद लो, ASHOK ने लोगों को इंडिकेट करके बोला है कि खुद के पापों और हिंसा को देखो। राजाज्ञा चौथी कौन सी है? रज्जुकों की नियुक्ति। रज्जुकों की नियुक्ति में रज्जुक का मतलब क्या होता है? देखिए रज्जुक का मतलब आज के समय में lekhpal समझ लीजिए। lekhpal जो काम करता है वही काम रज्जुक करता था। क्या करता था? देखिए जो खेत हैं, अगर समझ लीजिए दो आदमी के बीच में झगड़ा हो जाता है, मेरा इतना जगह मेरा इतना जगह, तो lekhpal आता है और बतलाता है कि इन दोनों के बीच में किसका कितना जगह है। यह रज्जुक काम करता था, लेकिन lekhpal के काम जो रज्जुक करते थे उसके अलावा रज्जुक एक और काम करता था, वह ये करता था जो दोषी पाया जाता था उसको सजा भी देते थे।
अब चलते हैं राजाज्ञा चार में, जो चौथा है कल्याणकारी एवं देश के लोगों के लिए खुशी। राजाज्ञा पाँच क्या है? कुछ पशु पक्षियों को मारने का प्रतिबंध और बंदियों को माफ़ी की घोषणा। राजाज्ञा छः है धर्म राजाज्ञा के उद्देश्य स्पष्ट करता है। राजाज्ञा सात है कि धर्म और उसके व्यवहार के बारे में स्पष्टता बतलाता है। जो धर्म को अपना रहा है तो उसका व्यवहार कैसा है ये बतला रहा है। तो चलिए दीर्घ स्तंभ लेख की स्टार्ट शुरुआत करते हैं। पहला स्तंभ लेख हमें मिला है दिल्ली तोपरा में, इसका नाम है दिल्ली तोपरा। दिल्ली तोपरा नाम इसलिए है क्योंकि यह पहले तोपरा में था, जो हरियाणा में पड़ता है, हरियाणा के अम्बाला में पड़ता है तोपरा गांव, वहाँ पे यह दीर्घ स्तंभ लेख था। लेकिन फिरोज शाह तुगलक क्या किया, इसको वहाँ से दिल्ली ले आया, जिसके कारण यह स्तंभ लेख का नाम पड़ गया दिल्ली तोपरा। और दूसरा स्तंभ लेख है दिल्ली मेरठ। याद रखिए ये जो दिल्ली मेरठ है ये भी पहले हरियाणा में था, मेरठ में, ठीक है। यहाँ वहाँ से, सॉरी मैं गलत बोल गया, ये मेरठ जो है उत्तर प्रदेश में आता है। ये जो मेरठ में यह दिल्ली, ये यह है, यह जो स्तंभ लेख है यह मेरठ में था, तो मेरठ से फिरोज शाह तुगलक इसको भी उठवाकर दिल्ली में लेके आया, ठीक है। इसमें राजाज्ञाएं छः लिखी हैं और इसमें राजाज्ञाएं टोटल सात लिखी हुई हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है। आगे चलते हैं स्तंभ लेख प्रयागराज। स्तंभ लेख प्रयागराज का जो ये स्तंभ लेख आपको दिखाई दे रहा है, ये स्तंभ लेख पहले कौशाम्बी में था। कौशाम्बी में यह जो स्तंभ लेख था इसको समुद्रगुप्त ने वहाँ से उठवाकर प्रयागराज में लेके आया, ये याद रखिए। प्रयागराज में उसको लाने के बाद सन 1600 में इसके, इसको औरंग, जो अकबर थे, अकबर ने इसको रेनोवेटेड या फिर मरम्मत करके वापस बनवाया था, ठीक है। और इसके बाद, इसके बाद सन 1650 में जो है इसको जहांगीर जो है इस पे अपने शासन के समय की बातों को भी खुदवा कर अंकित करवा के या फिर उत्कीर्ण करवा के इसमें लिखवाए हैं, ठीक है। और सन अठारह सौ में क्या किया जाता है, जब यहाँ पे किला बनता है तो इसको गिरवा दिया जाता है, ठीक है। और जब इसको गिरवा दिया जाता है तो सन 1850 का जब समय आता है तो अंग्रेज की नज़र इस पर पड़ती है, तो ये लोग फिर से इसको खड़ा करवाते हैं, ठीक है। और आपको मैं ये भी बता दूं कि यह जो ये जो स्तंभ लेख है इस पर ASHOK, ASHOK के ASHOK के जो राजाज्ञाएं हैं जो उत्कीर्ण की हुई हैं वह रानी के द्वारा उत्कीर्ण करवाई गई हैं, इसलिए इसको रानी का अभिलेख भी कहा जाता है। ये प्रयागराज के स्तंभ, दीर्घ स्तंभ के बारे में आपको इतनी बातें पता होनी चाहिए। इसमें राजाज्ञाएं छः हैं, याद रखिए। ये जो स्तंभ लेख प्रयागराज है ये दीर्घ स्तंभ लेख है, इसमें राजाज्ञाएं टोटल छः हैं। अब चलते हैं ये दीर्घ स्तंभ की ओर। यह स्तंभ लेख बिहार में है, ठीक है। ये लौरिया अरेराज पूर्वी चंपारण में, मतलब बिहार के पूर्वी चंपारण में यह पड़ता है और इसका नाम है लौरिया अरेराज। ये भी दीर्घ स्तंभ है, इसमें टोटल राजाज्ञाएं छः हैं, ठीक है। अब चलते हैं रामपुरवा की ओर। रामपुरवा पश्चिम चंपारण बिहार में पड़ता है। इसमें दो दीर्घ स्तंभ थे और दोनों में राजाज्ञाएं छः छः थीं। ये दोनों धराशायी हो चुके हैं। एक पे तो एक स्तंभ के ऊपर शेर की शेर की मूर्ति थी और दूसरे स्तंभ के ऊपर बैल की मूर्ति थी जिसको कहते हैं महिष, ठीक है, भैंस की मूर्ति थी। तो क्या हो गया, जो ये दोनों दीर्घ स्तंभ थे, इन दोनों दीर्घ स्तंभ जब गिर गए तो एक के ऊपर से शेर की मूर्ति गिरी तो उसको गांव वाले उठा ले गए और सील बट्टे के काम के लिए यूज़ करने लगे। लेकिन जो दूसरा दीर्घ स्तंभ था उसके ऊपर जो महेश की मूर्ति थी, भैंसे की, वह गिरी, लेकिन उसको राष्ट्रपति जो दिल्ली में जो राष्ट्रपति भवन है वहाँ पर इस महिष की मूर्ति को रखा गया है, ठीक है ना। अब चलते हैं लौरिया नंदनगढ़, ये लास्ट दीर्घ स्तंभ है। ये दीर्घ स्तंभ जो है आपको ये भी पश्चिमी चंपारण बिहार में ही मिलेगा, ठीक है। इस स्तंभ में मोर का चित्र बना हुआ है और इसके ऊपर एक शेर का चित्र है जिसका जबड़ा अब टूट गया है, इसमें भी राजाज्ञाएं अच्छी हैं। तो ये टोटल आपको जो भी जितने भी दीर्घ स्तंभ मिले ये सब टोटल आपके दीर्घ स्तंभ थे। अब चलते हैं लघु स्तंभ की ओर। देखिए लघु स्तंभ में पहला जो लघु स्तंभ लेख आता है वह है वैशाली का, ठीक है। इस जो ये लघु स्तंभ लेख आपको दिखाई दे रहा है, इस लघु स्तंभ लेख के बगल में एक कुंड है जिसका नाम है रामकुंड, जो बौद्धिस्ट भिक्षुओं के लिए एक बहुत ही मायने रखता है इन लोग के लिए, ठीक है। और ये भी मैं आपको बता दूं, यह जो वैशाली में यह जो आपको लघु स्तंभ लेख दिखाई दे रहा है, इसमें जो शेर की मूर्ति जो है, ये शेर की मूर्ति जो है इसके इसके मुंह की दिशा जो है वो उत्तर में है। उत्तर में इसलिए है क्योंकि बताया जाता है कि जो भगवान बुद्ध थे वह लास्ट में अपना जो अंतिम बार जो चले थे वह उत्तर की ओर ही चले थे, उसके बाद उनकी मृत्यु हो गई थी, इसलिए इसका मुंह उत्तर की ओर बनाया गया है। इसमें राजाज्ञाएं जीरो हैं, यह याद रखिएगा, ठीक है। रामकुंड जो तालाब इसके बगल में दिखाई दे रहा है वह पवित्र स्थान है बुद्ध बुद्ध भिक्षुओं के लिए। अब चलते हैं दूसरा लघु स्तंभ लेख जिसका नाम है रुमिनदई लघु स्तंभ लेख। रुमिनदई स्तंभ लेख का एक और नाम है लुम्बिनी स्तंभ लेख, और यह है यह तब बनाया गया जब ASHOK ने लुम्बिनी यात्रा की थी और वहाँ के लुम्बिनी के लोगों को कर से छूट दे दिया था, ठीक है। और यह जो ब्राह्मी लिपि में अंकित है और इसकी खोज अठारह सौ छियानवे में अलोइस इंटन फोरर ने की थी। आइए चलिए देखते हैं उसको। देखिए यही है, और यह लुम्बिनी में उस जगह पे है जहाँ पे गौतम बुद्ध जी का जन्म हुआ था, ठीक है। यह यह लुम्बिनी स्तंभ लेख है जिसको लघु स्तंभ लेख कहते हैं। इसमें देखिए एक ही राजाज्ञा लिखी हुई है, देखिए लिखी हुई दिखाई दे रही है, ठीक है। लुम्बिनी में है, इसका दो नाम है, लुम्बिनी स्तंभ लेख या रुमिनदेई स्तंभ लेख। अब चलते हैं दूसरे स्तंभ लेख की ओर जिसका नाम है स्तंभ लेख लघु स्तंभ लेख निगलिवा। निगलिवा लघु स्तंभ, देखिए निगलिवा लघु स्तंभ गिर पड़ो, अब गिर गिर गया है तो इसको यहाँ पे ऐसे रखा गया है, ठीक है। और आपको दो इंपॉर्टेंट बात याद रखना चाहिए कि नेपाल के नेपाल का जो पहला स्तंभ लेख है जिसका नाम है लुम्बिनी स्तंभ लेख या रुमिनदेई स्तंभ लेख, और दूसरा है निगलिवा स्तंभ लेख। ये देखिए ये निगलिवा स्तंभ लेख है और ये लुम्बिनी या रुम, रुमिनदेई स्तंभ लेख है। ये दोनों स्तंभ लेख आपको नेपाल के तराई क्षेत्र में मिलते हैं, ये याद रखिएगा। देखिए यहाँ पे जो एक चीज़ लिखा गया है, ASHOK का सर एक उन्ना कंदार अभिलेख ग्रीक और अरमाइक भाषा में प्राप्त हुआ है। देखिए ये शिलालेख है, ठीक है, ये गलती से यहाँ पे आ गया है। यह शिलालेख है जो कंधार में मिला है और यह अरमाइक भाषा में लिखा हुआ है, याद रखिएगा, तक्षशिला के पास में। चलिए अब आगे चलते हैं। दूसरा, और ये लघु स्तंभ लेख है सारनाथ में जो हमें मिलता है, याद रखिएगा इस पर तीन लेख लिखे हुए हैं। ASHOK, ASHOK स्तंभ, ये इसमें, इसमें ASHOK का लेख लिखा हुआ है पहला, दूसरा कुषाण, कुषाण काल का लेख लिखा हुआ है और तीसरा गुप्त काल का लिखा हुआ है। ठीक है, गुप्त काल का लेख हुआ है। याद रखिएगा लघु स्तंभ लेख जो सारनाथ में आपको मिलता है यह बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है हर मायने से। पहली बात तो इसमें तीन लेख लिखा हुआ है, तीन काल के, एक है ASHOK काल का, एक दूसरा है कुषाण काल का और तीसरा है गुप्त काल का। और यह जो ASHOK स्तंभ है, मतलब यह जो स्तंभ है सारनाथ का, इस सारनाथ के ऊपर जो, जो मूर्ति बनाई गई है शेर की, याद रखिएगा वो चौमुख सिख स्तंभ है, मतलब कि चार दिशाओं में, चारों दिशाओं में जो चारों दिशाओं में शेर का मुंह है, मतलब चार शेर हैं, एक शेर के पीछे दूसरे शेर का पीठ। और यहाँ पे जो शेर है, जैसे समझ लीजिए पूरब में जो शेर है, पूरब के शेर, पूरब के शेर के उल्टे में पश्चिम, पश्चिम की ओर एक शेर मुंह उल्टा करके रखा है, ठीक है। और उत्तर में एक शेर का है मुंह है तो दक्षिण में एक शेर का मुंह है। देखिए इसमें पूरी तरह से आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। और ये सारनाथ में पाया जाता है। सारनाथ में ये चौमुख सिंह स्तंभ है, उसके नीचे ASHOK चक्र है जो हमारे राष्ट्रीय झंडे में इसका यूज़ किया गया है। आजकल ये सारनाथ म्यूजियम में रखा हुआ है, ठीक है। अब चलते हैं आगे की ओर। देखिए ये है लघु स्तंभ सांची में, ये सांची का लघु स्तंभ है, ये मध्य प्रदेश में स्थित है। और इसकी खासियत ये है कि ये लघु स्तंभ पे भी जो शेर की मूर्ति है वो भी चौमुख सिंह स्तंभ की है। याद रखिएगा जो चौमुख सिंह स्तंभ है वो दो जगहों पे मिलता है, एक सारनाथ में मिलता है, दूसरा सांची में मिलता है, ठीक है। देखिए इस पे भी चार शेर बैठे हुए हैं और ये लघु सिंह स्तंभ है। चलिए अब गुफाओं की ओर चलते हैं। देखिए ये जो गुफाएं हैं इसे कहते हैं गुहालेख, ठीक है। ये गुहालेख जो है हमें इस पे भी कुछ ASHOK के द्वारा उत्कीर्ण किए हुए लेख मिलते हैं जो बिहार के जहानाबाद जिले के मखदूमपुर क्षेत्र में है, ठीक है। मखदूमपुर क्षेत्र में दो, दो पहाड़ियाँ हैं, एक बराबर पहाड़ी और दूसरा नागार्जुन पहाड़ी, ठीक है। बराबर पहाड़ी से नागार्जुन पहाड़ी जो है डेढ़ किलोमीटर दूरी पे है, ठीक है। बराबर पहाड़ी में चार गुफाएं बनी हैं, सुदामा ऋषि गुफा, कर्ण ऋषि गुफा, लोमास ऋषि गुफा और विश्व झोपड़ी। इन चारों में ASHOK ने जो लेख अंकित किए हैं, ठीक है, वह भी ब्राह्मी लिपि में है और प्राकृत भाषा में है, ठीक है। और नागार्जुनी पहाड़ी जो है, यह, यह जो गुफा, नागार्जुनी पहाड़ी की जो गुफाएं हैं, वादिथी का गुफा, वापिया का गुफा और गोपी गुफा, यह ASHOK के पोते दशरथ ने इसको खुदवा कर बनवाए हैं। ये याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। देखिए वहाँ की गुफाओं के चित्र आपको दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। पीडीएफ लेक्चर अवेलेबल है, आप आराम से देखिए, ठीक है। देखिए ये एक बहुत ही अच्छा कलाकृति का नमूना है जो उस वक्त के समय में बनाया गया था, आज के समय पे एकदम वैसे का वैसा ही पड़ा हुआ है। चलिए आगे चलते हैं। देखिए TAMILNADU HISTORY के बुक में एक चीज़ आता है जो लिखा है अजीव, agivagirs या फिर agivagirs। इसमें agivagirs लिखा है लेकिन इसका असली नाम है अजीवक। अजीवक जो है, अजीवक क्या है उसके बारे में हम लोग चलिए जानते हैं। देखिए ये जो है ये फिफ्थ सेंचुरी में ये संप्रदाय को ढूंढा गया था। मतलब कि agivagirs जो है ये जैनिज्म और बुद्धिज्म से भी पुराना है आजीवक। और आजीवक जो है फिफ्थ सेंचुरी में महाकाली घोसला के द्वारा ढूंढा गया था। यह लोग भगवान और पुनर्जन्म और कर्मकांड के ऊपर भरोसा नहीं करते। यह लोग हमेशा नग्न रहते हैं और यह संन्यासी होते हैं। और इन ये जो हैं, यह इनकी खासियत यह है, इसके बारे में यह बात बताई गई है जैनिज्म और बुद्धिज्म से भी पुराना धर्म है, ठीक है। ASHOK का ग्रैंडसन, ASHOK के ग्रैंडसन जो दशरथ थे, उन्होंने राजगिरी पहाड़ियों पर जो केव्स बनाए और बराबर पहाड़ियों पर जो केव्स हैं उनमें रहने के लिए आजीवकों को भी शरण दी थी इन्होंने, अजीव आजीवक भिक्षुओं के लिए। तो आजीवक के लिए थोड़ी बहुत बातें जानना इंपॉर्टेंट थी जो आपको अब पता चल गया। अब चलते हैं maurya administration, मौर्य प्रशासन की ओर। मौर्य प्रशासन में आपको मैं बता दूं, सुविधा के लिए प्रशासन को पांच भागों में बांटा गया था। तक्षशिला जो पंजाब पाकिस्तान में है, ठीक है, यह नॉर्थ प्रोविंस का कैपिटल हुआ करता था। उज्जैनी जो है यह वेस्ट प्रोविंस का कैपिटल हुआ करता था। स्वर्णगिरी साउथ का हुआ करता था। तोशाली जो है वह कैपिटल ईस्ट प्रोविंस का हुआ करता था। तो चलिए इसको हम लोग या एग्जाम अपने इमेज के तौर पे देखते हैं। और जो मेन प्रोविंस हुआ करता था मगध, मगध जो है यह उसकी राजधानी जो थी वह वह हुआ करती थी पाटलिपुत्र, उसकी कैपिटल हुआ करती थी। तो चलिए यहाँ पर आपको दिखाया जाता है। देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पे मगध की राजधानी जो पाटलिपुत्र है यहाँ पर है, ठीक है, उसके वेस्ट में ये है, ठीक है, ईस्ट में ये है तोशाली, ठीक है, और ये साउथ में है स्वर्णगिरी, ठीक है, नॉर्थ में यहाँ पर तक्षशिला है, ठीक है, तक्षशिला देखिए, तक्षशिला ऊपर है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सब लोग के प्रांत की कैपिटल, और ये इसलिए था क्योंकि सुविधा इससे हो पाती थी राज्य करने में। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, वहाँ के प्रशासन के बारे में जानकारी दी है। Council of minister and army chief और appointed to help the king of administration. देखिए मंत्री समिति और जो आर्मी चीफ होते थे वह किंग को किंग के किंग को प्रशासन करने में हेल्प करते थे, ठीक है। और यह अपॉइंट किए जाते थे बिना किसी जाति के, कोई भी जात का हो लेकिन उसे अपॉइंट किया जाता था, ठीक है। जो सबसे हायर ऑफिशियल दफ्तर शाही जो था उसका नाम, उसको महामंत्रास कहा जाता था और या फिर उसको अधीक्षक भी कहा जाता था, ठीक है, जिसके जिसका काम था इम्पोर्टेंट काम को करना, ठीक है। राजा और महामंत्रास जो होते थे वह मेन जो जहाँ पे राजा राज करता था वहाँ के कैपिटल पे राजा और महामंत्रास रहते थे, ठीक है। और बाकी सब जो प्रांत छोटे छोटे प्रांत थे जिनको अलग अलग भाग में डिवाइड किया गया था वहाँ पे गवर्नर रहते थे, राज्यपाल या प्रांतपाल। एग्जाम्पल के तौर पे उज्जैन के राज, उज्जैन जो था उज्जैन में रहते थे राजा ASHOK और तक्षशिला में रहते थे सुशीम, ठीक है, ये गवर्नर होते थे। और गवर्नर के नीचे जो काम करते थे वह होते थे युक्तास, प्रादेशिकास, एम्बेसडर और स्पाइस। युक्तास का काम होता था जो पूरे प्रांत होता था उससे कर वसूल करना, ठीक है। और प्रादेशिक जो होते थे वो बहुत सारे प्रांत में होते थे, क्योंकि प्रांत को छोटे-छोटे जगहों में डिवाइड कर दिया जाता था और हर एक जगह पे प्रादेशिक को रख दिया जाता था। और हर एक जगहों में जिसको क्या कहते हैं प्रांत में छोटे-छोटे भागों में बांटा गया था, हर एक जगहों में एक-एक एम्बेसडर होते थे और साथ-साथ में गुप्तचर भी होते थे, ठीक है। तो यह है प्रशासन के बारे में। चलिए देखिए, हर जो प्रांत है, हर प्रांत के जो बाउंड्री थी उसको निरीक्षण या फिर उसकी रखवाली करने के लिए अंध महामंत्रास होते थे और हर एक प्रांत में धर्म महामंत्रास होते थे जो धर्म का प्रचार करते थे, ठीक है। ये सब बातों को मेगस्थनीज ने अपने इंडिका में बतलाया है और इन्होंने मेगस्थनीज ने अपने बुक इंडिका में ये भी बतलाया है कि जो पाटलिपुत्र जो मगध की राजधानी थी, मगध को चलाने के लिए वहाँ पर छः कमेटी होती थी जिसके अंडर में थर्टी ऑफिसर काम करते थे जो आर्मी के होते थे, ठीक है। ये थर्टी ऑफिसर जो होते थे यह पूरे प्रांत या फिर पूरे देश को, जो मगध देश जहाँ तक फैला हुआ था, पूरे देश जहाँ तक फैला हुआ था, हर जगह पर ये थर्टी ऑफिसर क्या करते थे, पूरे आर्मी को कंट्रोल करते थे। और इन थर्टी ऑफिसर के ऊपर पांच कमेटियाँ होती थी जो पूरे आर्मी को कंट्रोल करने का काम करती थी और एक कमेटी जो बची वह एक कमेटी न्याय प्रशासन का काम करती थी, ठीक है। अशोका ने अपने समय में मानवता के व्यवहार में बहुत सारे चेंजेस लाने के प्रयास किए, ठीक है। टॉर्चर उस वक्त में प्रताड़ना करना बंद हो गया था। उन्होंने बहुत सारे नए तरीके बतलाए, निकाले जिससे पीपल जो लोगों के दुख है वो कम हो सके, ठीक है। दुख टेनर ऑफ पेटी जो केस था उसको रिड्यूस कर दिया गया, ठीक है। जो सज़ा पाने के बाद जो सज़ा भुगते भुगतते थे कैदी उसको कम कर दिया गया, ठीक है। राजा और मंत्री हमेशा टूर पे जाते थे लोगों की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। और अशोक के वंश का जो सबसे लास्ट जो राजा हुआ उसका नाम था उसका नाम था बृहद्रथ, जिसको पुष्य पुष्यमित्र शुंग ने मार दिया, ठीक है। देखिए यहाँ पे एक इमेज के थ्रू आपको बताया जा रहा है, ये जो है जो जिनके अंदर तलवार घोपा गया है ये बृहद्रथ, और जो तलवार घोप रहा है पुष्यमित्र शुंग है, ठीक है। लास्ट जो थे उनको मार दिया गया। देखिए यहाँ पे शासनकाल दिखाया गया है, चंद्रगुप्त के बेटे bindusar, bindusar के बेटे अशोक, ठीक है। शासनकाल अशोक के जो ये अशोक के नीचे दशरथ नाम लिखा है, अशोक का बेटा नहीं अशोक का पोता है, ठीक है। अशोक का बेटा जो था उसको अंधा कर दिया गया था, अशोक का पोता दशरथ, दशरथ का दशरथ का यह भाई संप्रति था, संप्रति का ही वंश ये लास्ट चला है बृहद्रथ तक, ठीक है। देखिए आप चलते हैं आगे एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में। एडमिनिस्ट्रेशन चक्र, the Ashoka chakra is a depiction of the dharma chakra, wheel of dharma. जो अशोक चक्र है, अशोक चक्र को धर्म चक्र माना जाता है, आ, समय का पहिया माना जाता है। इसमें जो चौबीस तिल्लियाँ जो हैं उसमें ये बताया गया है अशोक के समय में जब वो राजा थे तो बारह नियमों का नियमों का उदय हुआ था और साथ ही साथ उनके उनके मृत्यु के पश्चात बारह नियमों का अंत हो गया। यह इस धर्म चक्र के द्वारा बतलाया गया है, ठीक है। और ये जो Ashok चक्र है यह मौर्य एम्पायर का एक अवशेष के रूप में माना जाता है। और सारनाथ में सारनाथ में जो स्तंभ है उसके ऊपर जो लायन लायन जो है वह Ashok पिलर की एक महत्वपूर्ण रचना है, ठीक है। अब चलते हैं आगे। देखिए Ashok चक्र जो है वह 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अडॉप्ट किया गया था भारतीय गणराज्य में, ठीक है। जो इंडिया का झंडा है उसमें पहले जो था वह गांधी जी का चरखे का, गांधी जी का चरखा जो था उसको क्या कहते हैं, वाइट बैकग्राउंड जो, देखिए भारत का जो तिरंगा है, तिरंगे को तीन कलर में बांटा गया है, ऊपर का केसरिया, नीचे का हरा और बीच में जो है वाइट। उसमें जो आज के समय में नेवी ब्लू कलर में जो चक्र चलता है उस जगह पे पहले चरखा था जिसको हटा के अडॉप्ट किया गया बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में Ashok चक्र को, ठीक है। ये इसमें लिखा गया है। Ashok चक्र जो है यह है लायन कैपिटल जो सारनाथ में जो पिलर है, पिलर के ऊपर जो चौमुख सिंह स्तंभ है उसको भारत का राष्ट्रीय प्रतीक माना जाता है। अब एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें, प्रशासन की, तो इसमें देखिए जो चार एनिमल है जिसका उपयोग Ashok ने लॉर्ड बुद्धा के जीवन को दर्शाने के लिए किया है, उसमें पहला है सफ़ेद हाथी। सफ़ेद हाथी यह बतलाती है कि जो गौतम बुद्ध की माता जी थी माया देवी, उनके पेट में उनको स्वप्न आता था कि उनके पेट में सफ़ेद हाथी इस तरह से समा रहा है। यह बहुत सारे ग्रंथों में लिखा है, इसलिए राजा Ashok ने बहुत जगहों पर सफ़ेद हाथी बनाई है, ठीक है। दूसरा जो है यह बताया है कि देखिए दूसरा जो दूसरा जो जानवर है वह है बुल, और बुल की प्रतिमा Ashok ने इसलिए बनवाई है कि यह बतलाता है कि राजा की लाइफ जो है वह राजकुमार के रूप में कैसी थी, ठीक है। और दूसरा जो है वह तीसरी प्रतिमा, तीसरी प्रतिमा जो है वह घोड़े की है, और यह ये बतलाता है कि राजा गौतम बुद्ध जो हैं उन्होंने कैसे सुख और वैभव को त्याग कर वह सन्यासी के रूप को धारण कर लिए। और लायन जो है, लायन की प्रतिमा, चौथी प्रतिमा जो है वह यह बतलाती है कि बुद्ध जो है वह कैसे बुद्धत्व के ज्ञान को प्राप्त हुए। तो यह हुआ पूरा Ashok के बारे में जीवनी, ठीक है। I hope आपके लिए यूज़फुल होगा। अगर यूज़फुल हुआ तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर करें, ठीक है। Thank you. हम मिलेंगे अगले लेक्चर में अगले नए लोगों के अगले नए चैप्टर के साथ में। तब तक के लिए खुश रहें। गुड।